गर्मियों का मौसम है और गर्मियों के मौसम में सबसे ज़्यादा समस्याएं जो हमें देखने को मिलती हैं वह है diarrhea, heat stroke, vomiting वगैरह। और इन सब समस्याओं से बचाव के लिए हम केवल अपनी डाइट में सुधार करके ही कर सकते हैं। तो नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशु और आप देख रहे हैं KIA news का हेल्थ स्पेशल प्रोग्राम निरोगी भव। आज के इस एपिसोड में हम डाइट पर ही फोकस करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि इस भीषण गर्मी में आप कैसे अपनी डाइट को दुरुस्त करके खुद को बीमारियों से बचा सकते हैं और हेल्दी रह सकते हैं। सुनिए डाइटिशियन dr rupa Sharma ने हेल्दी लाइफस्टाइल और डाइट के बारे में क्या बताया।
तो सबसे पहले तो heat heat stroke है या फिर आजकल जैसे वॉमिटिंग या diarrhea जो भी हो रहा है, ये सारी चीज़ें डिहाइड्रेशन की वजह से हो रही हैं। डिहाइड्रेशन मतलब पानी की कमी, आपकी शरीर में जितने पानी की ज़रूरत है उतना पानी बॉडी आपकी होल्ड नहीं कर रही है, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको अपनी बॉडी को उतना पानी प्रोवाइड करने की ज़रूरत है। और उसमें प्रॉब्लम क्या आता है कि लोग प्यास लगने का वेट करते रहते हैं, तो यहाँ पे प्यास लगने का वेट नहीं करना है, आपको ये निश्चित करना है कि आपको जितना पानी पीना है उतना आपको पूरा दिन आप लेते रहो, टाइमली लेते रहो। उसके लिए अलार्म सेट कर सकते हैं आप, रिमाइंडर सेट कर सकते हैं, या फिर खुद ही अपनी आदत बना सकते हैं कि जैसे सुबह उठते के टाइम आपने दो ग्लास पानी पिया या खाने से पहले, आप ऐसे करके दो तीन आप अगर टाइम फिक्स करते हैं तो भी आपके सात से आठ ग्लासेस जो हैं नॉर्मल वाटर के वो आप कंप्लीट कर सकते हो। तो सबसे पहले हमें डिहाइड्रेशन का ध्यान देना चाहिए। दूसरी चीज़ हमें ध्यान में देना है कि फाइबर फाइबर क्यों ज़रूरी है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बॉडी में पानी प्रोवाइड तो आपने कर दिया, लेकिन जितने भी बॉडी के सेल्स हैं उनको वो पानी होल्ड भी करके रखना चाहिए ना, तो वो पानी होल्ड करने का काम फाइबर करता है, क्योंकि फाइबर हमारे पेट में जाके फूल जाता है पानी की वजह से, और जब वो फूल जाएगा तो पानी अपने आप आपकी बॉडी में रिटेन हो पाएगा और हाइड्रेशन प्रॉपरली आपकी बॉडी को मिलता रहेगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, चाहे कोई भी प्रॉब्लम है गर्मी से जुड़ी, तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है पानी। तो आपको पूरा कोशिश ये करनी है कि पानी आप कैसे बढ़ा सकते हो अपना। तो कम से कम नॉर्मल जो एक एवरेज एडल्ट के लिए जो वाटर इंटेक का रिक्वायरमेंट रहता है that is somewhere around three litre per day. Per day कम से कम तीन लीटर पानी आपको पीना ही है। बच्चा हो या एडल्ट हो, डाइट पैटर्न सेम रहता है, ठीक है, क्योंकि आप किसी भी उम्र को ले लें, आपको कार्बोहाइड्रेट भी खाना है, फैट भी खाना है, विटामिन भी खाना है, मिनरल भी लेना है, है ना, ये सब सारे लोगों को ज़रूरत है, चाहे वो किसी भी एज ग्रुप के हों। तो बस सिर्फ क्वांटिटीज़ का डिफरेंस हो जाता है, प्रोटीन का रिक्वायरमेंट्स का थोड़ा डिफरेंस हो, हो जाता है, बाकी सब चीज़ें बच्चे के बच्चे की डाइट में सब कुछ होना चाहिए। उसको रोटी भी खाना है, उसको चावल भी खाना है, फल भी ज़रूर खाना है, ठीक है, और पानी तो ऑफकोर्स जैसा कि मैंने बोला कि पानी सबके लिए ही ज़रूरी है।
खाने में क्या क्या खाना चाहिए? सबसे पहले तो कोई भी कोई भी जो भी फूड ग्रुप होता है ना, वो छोड़ना नहीं चाहिए। जैसे मैंने कई लोगों को सुना है कि हम रोटी नहीं खाते, कोई बोलता है कि हम चावल नहीं खाते, ठीक है। कोई भी चीज़ को ऐसे छोड़ना नहीं है, सिर्फ आपको अपनी मात्राओं का ध्यान रखना है, स्पेशली गर्मियों में, क्योंकि गर्मियों में हमारा जो डाइजेशन है वो भी थोड़ा वीक हो जाता है, डिहाइड्रेशन की वजह से डाइजेशन काफ़ी अफेक्ट भी हो जाता है, तो उसको प्रॉपरली वो इतना काम नहीं कर पाता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि गर्मियों में वॉमिटिंग, diarrhea का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाता है, जस्ट because कि पानी की कमी है, डाइजेशन पूरा नहीं हो पाता है, उस वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इसके लिए आपको डाइट में सबसे ज़्यादा फाइबर इंक्लूड करना है। फाइबर मतलब कि अगर आप रोटी बना रहे हो गेहूं के आटे की, तो आपका आटा जो है वो मोटा पिसा हुआ होना चाहिए, और जो हम छान के उसका हस्क और भूसी जो भी बोलते हैं उसको वो निकाल देते हैं, वो निकालना नहीं है, उसके साथ लीजिए जिससे कि आपको ज़्यादा फाइबर मिल सके। चावल अगर आप ले रहे हो तो बहुत ज़्यादा रिफाइंड चावल आपको नहीं लेना है, ठीक है। बाकी आपकी दोनों टाइम की डाइट में सलाद भरपूर मात्रा में होना चाहिए, कम से कम सौ ग्राम सलाद आपका पूरा दिन में लंच और डिनर में होना ही चाहिए। बाकी आप लिक्विड डाइट्स मतलब लिक्विड जो मील्स रहते हैं वो ज़्यादा इंक्लूड कीजिए, जैसे कि आप नारियल पानी ले सकते हैं, बटर मिल्क या छाछ या मठा ये ये ले सकते हो, और फलों के जूस भी ले सकते हैं। तो ये इन सारी चीज़ों से आपका पानी भी पहुंचता रहेगा और फाइबर भी रहेगा, सारे कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन ये भी मिलता रहेगा। तो किसी भी चीज़ को छोड़ना नहीं है, सब खाना है, बस ये ध्यान में रखना है कि पानी वाली चीज़ें हम ज़्यादा खाएं। फलों में जैसे कि जितने भी पानी वाले फल आते हैं, तरबूज है, खरबूज है, पपीता है, एप्पल है, ये सारे फलों को अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करने की कोशिश करें। तो अगर आप खाना नहीं खा रहे हो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि भूख भी कम लगती है गर्मियों में, ठीक है, तो उसकी वजह से आप ये भी कर सकते हो कि आप फल और सलाद आप आराम से बिना कैलोरीज की चिंता करें खा सकते हैं। जैसे कि दही, दही से लोग बोलते हैं कि दही से सर्दी हो जाती है, दही से बुखार आ जाता है। अगर दही फ्रेश है और फ्रिज का रखा हुआ ठंडा नहीं है तो दही से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला। इनफैक्ट दही की जो जो टेंडेंसी होती है, जिसको हम ता, तासीर बोलते हैं ना खाने की, तो दही की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, दही आपके पेट में जाके हीट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो इसके लिए गर्मियों में मट्ठा, बटर मिल्क और छाछ ज़रूर पीना है। सबसे पहले कैफीन वाले जितने भी ड्रिंक्स रहते हैं, कॉफ़ी, चाय, ये जितना हो सके, चाहे वो फिर ब्लैक कॉफ़ी हो चाहे ब्लैक टी हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कैफीन is caffeine, ठीक है। तो कैफीन जितना भी हो सकता है आप उसको अगर बंद नहीं कर सकते हो तो एटलीस्ट उसको टू कप्स अ डे इतना ही रखो कि दिन में दो कप से ज़्यादा आप नहीं ले रहे हो, तो कैफीन का ध्यान देना चाहिए। बाकी जितने भी अल्कोहल वाले ड्रिंक्स रहते हैं उनसे बचना चाहिए, क्योंकि ये कैफीन हो या अल्कोहल हो, अगर आप उसका इंटेक करते हो तो हमारी बॉडी में पानी की कमी होना शुरू हो जाती है।
तो उसके लिए आपको फिर पानी की कमी होनी ही होनी है। तो ये चाय, कॉफ़ी और जितने भी अल्कोहल वाले जो बेवरेजेस रहते हैं उनको आपको बिल्कुल एलिमिनेट करना है। बाहर के खाने से थोड़ा बचना है, जैसे कि तली हुई चीज़ें हैं या ज़्यादा मसालेदार चीज़ें हैं, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि गर्मियों में हमारा डाइजेशन सिस्टम भी थोड़ा वीक हो जाता है, तो इस वजह से बाहर का खाना अवॉइड करें। और बाहर का खाना मतलब आ, सिर्फ ये नहीं कि आप बाहर रेस्टोरेंट में जा रहे हो उसी को बाहर का खाना कहते हैं। जितनी भी पैकेट वाली चीज़ें हैं जो डायरेक्टली आप अपने मुंह में डालते हो वो बाहर का खाना ही है, तो वो जितना हो सके उसको अवॉइड करना है। सबसे पहले धूप से बचाओ, जितना कम हो सके उतना बाहर निकलना। दूसरा, पानी का ध्यान रखना। तीसरा, डाइट में फाइबर जितना हो सकता है उतना इंक्लूड करना, जैसे कि मैंने बोला फल और आ, सलाद। और जितना भी लिक्विड वाली चीज़ें होती हैं ना, फलों का जूस मैं ज़्यादातर प्रेगनेंसी में नहीं बोलती हूँ क्योंकि डायबिटीज़ का भी डेंजर रहता है उस समय। तो फलों के जूस से बेटर है कि कोकोनट वाटर आप डेली लेते रहें। अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है और डेली मॉर्निंग में अगर वो आ, खाली पेट कोकोनट वाटर या नारियल पानी फ्रेश लेती हैं तो उससे उनको मॉर्निंग सिकनेस नहीं होता है और उल्टी, जी मिचलाना, ये सारे सिम्टम्स भी थोड़ा सप्रेस होते हैं।
आशा है आपको डॉक्टर रूपा शर्मा द्वारा बताई गई जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी, पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई हैं तो इसे दूसरों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।